जय हिंद, नमस्कार। Prabhat Exam यूट्यूब चैनल पर आप सभी प्रतिभागियों का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन है। मैं आज आप लोगों के साथ मुद्रा स्फीति और उससे संबंधित विविध पक्षों, उससे संबंधित अवधारणाओं के बारे में चर्चा पर चर्चा हम करेंगे। अक्सर समाचार पत्रों में, टीवी चैनलों पर मुद्रा स्फीति को लेकर चर्चा होती रहती है। तो ऐसे में सिविल सेवा की तैयारी करने वाले अभ्यर्थियों के लिए या अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करने वाले अभ्यर्थियों के लिए मुद्रा स्फीति के बारे में समग्र जानकारी होना आवश्यक है। तो आज हम आपके साथ मुद्रा स्फीति की एबीसीडी के बारे में चर्चा पर चर्चा करेंगे। मुद्रा स्फीति क्या है, मुद्रा स्फीति के उत्पन्न होने का कारण क्या है, मुद्रा स्फीति किस प्रकार आकलित की जाती है, मुद्रा स्फीति की गणना कौन करता है, मुद्रा स्फीति के विभिन्न प्रकार क्या है, मुद्रा स्फीति से संबंधित अवधारणाएं क्या क्या, इसके बारे में हम चर्चा पर चर्चा करेंगे। मुद्रा स्फीति के प्रभाव क्या है, इनको लेकर के हम आपके साथ आज चर्चा पर चर्चा संवाद करेंगे। सिविल सेवा परीक्षा या अन्य प्रतियोगी परीक्षा जहां अर्थव्यवस्था से प्रश्न पूछे जाते हैं, वहां मुद्रा स्फीति बहुत ही एक महत्वपूर्ण विषय के रूप में, सब्जेक्ट खंड के रूप में यह जाना जाता। सामान्यतया मुद्रा स्फीति के संदर्भ में कहा जाता है कि जब वस्तुओं की कीमतें बढ़ती है तो यह मुद्रा स्फीति। वर्तमान में देख रहे हो टमाटर की कीमतें बहुत तेजी से बढ़ती जा रही, यह टमाटर के संदर्भ में मुद्रा स्फीति है। तो मुद्रा स्फीति के संदर्भ में कहा जाता है कि मुद्रा स्फीति का अर्थ है वस्तुओं की कीमतों का तेजी से बढ़ना। वस्तुओं, जब वस्तुओं की कीमतें तेजी से बढ़ने लगती है तो इसे मुद्रा स्फीति कहा जाता है।
इसे मुद्रा स्फीति कहा जाता है। वस्तुओं की कीमतों में होने वाली सभी वृद्धि मुद्रा स्फीति नहीं है। वस्तुओं की कीमतें जब धीरे-धीरे बढ़ती है तो इसे मुद्रा स्फीति नहीं कहा जाता। मुद्रा स्फीति का प्रश्न तभी उठता है जब वस्तुओं की कीमतें तेजी से बढ़ने लगती है तो इसे मुद्रा स्फीति कहा जाता। जब वस्तुओं की कीमतें धीरे-धीरे बढ़ती हैं तो यह अर्थव्यवस्था के लिए टॉनिक का काम करती है। मुद्रा स्फीति का अर्थ है कि जब वस्तुओं की कीमतें तेजी से बढ़ने लगती है तो इसे मुद्रा स्फीति कहा जाता है। सबसे पहले हमने कहा कि मुद्रा स्फीति क्या है। सामान्यतया वस्तुओं की कीमतों में होने वाली वृद्धि को मुद्रा स्फीति कहा जाता है, परंतु वस्तुओं की कीमतों में होने वाली सभी वृद्धि मुद्रा स्फीति inflation नहीं होती है। जब वस्तुओं की कीमतें तेजी से बढ़ती है तो इसे मुद्रा स्फीति कहा जाता है। जब वस्तुओं की कीमतें धीरे-धीरे बढ़ती है तब यह स्थिति अर्थव्यवस्था के लिए टॉनिक होती है, क्योंकि जब तक वस्तुओं की कीमतें बढ़ेगी नहीं उत्पादकों और विक्रेताओं को लाभ नहीं होगा। जब उत्पादकों और विक्रेताओं को लाभ नहीं होगा तो उनके द्वारा वस्तुओं का न तो उत्पादन किया जाएगा न वस्तुओं की बिक्री की जाएगी। इसलिए मुद्रा स्फीति का होना भी आवश्यक है। वस्तुओं की कीमतों में धीरे-धीरे वृद्धि होना भी आवश्यक है। अगर रिवाइटल कैप्सूल की एक-एक गोल-, <coughs> गोली आप खाते हैं तो यह आपके स्वास्थ्य के लिए लाभदायक है। अगर रिवाइटल कैप्सूल की पूरी डिब्बी आप एक दिन खा जाते हैं तो यह आपके स्वास्थ्य के लिए लाभकारी नहीं है, बल्कि यह आपके स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होगा। उसी प्रकार जब वस्तुओं की कीमतें धीरे-धीरे बढ़ती हैं तो अर्थव्यवस्था के लिए उपयुक्त, लेकिन जब अधिक तेजी से बढ़ने लगती है तो यह अर्थव्यवस्था के लिए हानिकारक होता है।
समाज के लिए हानिकारक होता है, प्रशासन के लिए हानिकारक होता है, सिस्टम के लिए हानिकारक होता है, लोगों के लिए हानिकारक होता है। तो आपसे कोई पूछता है कि मुद्रा स्फीति क्या, तो आप यही कहना कि मुद्रा स्फीति वह स्थिति है जब वस्तुओं की कीमतें तेजी से बढ़ने लगती हैं और मुद्रा की क्रय शक्ति तेजी से कम होने लगती है। मुद्रा मूल्य में परिवर्तन की वह स्थिति मुद्रा स्फीति कहलाती है जब वस्तुओं की कीमतों में तेजी से वृद्धि होती है और मुद्रा की क्रय शक्ति में गिरावट आती है। मुद्रा की क्रय शक्ति का मतलब है कि मुद्रा की एक इकाई से किसी वस्तु की कितनी मात्रा खरीदी जा सकती है, उसे मुद्रा की क्रय शक्ति कहते हैं। मुद्रा स्फीति में मुद्रा की क्रय शक्ति कम होती है, वस्तुओं की कीमतें बढ़ती हैं। मुद-, मुद्रा की क्रय शक्ति और वस्तुओं की कीमतों में विपरीत संबंध होता है। तो मुद्रा स्फीति में क्या, वस्तुओं की कीमतें जो होती हैं, वस्तुओं की कीमतें तेजी से बढ़ती हैं और मुद्रा की क्रय शक्ति जो है, मुद्रा की क्रय शक्ति तेजी से कम होती है। तो आप यही बताना कि मुद्रा स्फीति वह स्थिति है या मुद्रा स्फीति मुद्रा मूल्य में परिवर्तन की वह स्थिति है जब वस्तुओं की कीमतों में तेजी से गिरावट आती है, सॉरी, कीमतों में तेजी से वृद्धि होती है और मुद्रा की क्रय शक्ति में तेजी से गिरावट आती है। सामान्यतया मुद्रा स्फीति उत्पन्न होने का कारण, मुद्रा स्फीति उत्पन्न होने का कारण, कारण मांग और आपूर्ति में असंतुलन उत्पन्न होना, मांग और आपूर्ति में संतुलन उत्पन्न होना, आपूर्ति में असंतुलन उत्पन्न होना, असंतुलन उत्पन्न होना।
होना। जब किसी कारण से डिमांड एंड सप्लाई में अनबैलेंस अराइज होता, असंतुलन उत्पन्न होता, तो इसके कारण मुद्रा स्फीति उत्पन्न होती है। इसके कारण मुद्रा, तो सामान्य तौर पर मुद्रा स्फीति उत्पन्न होने का कारण डिमांड का बढ़ना, सप्लाई का कम होना, या डिमांड कांस्टेंट है सप्लाई कम हो गई, या सप्लाई कांस्टेंट है डिमांड बढ़ गई। किसी भी कारण से जब डिमांड और सप्लाई में असंतुलन उत्पन्न होगा तो मुद्रा स्फीति जन्म लेती है। अगर और व्यापक रूप में हम जाते हैं तो हम कहते हैं कि मुद्रा स्फीति उत्पन्न होने के कारणों को हम तीन भाग में बांट सकते हैं। मौद्रिक कारण, मॉनिटरी कॉजेज, और राजकोषीय कारण, फिजिकल कॉजेज, और तीसरा जो होता है नेचुरल कॉजेज, प्राकृतिक। जैसे वर्तमान में टमाटर की जो कीमतें अचानक बढ़नी शुरू, वह प्राकृतिक कारणों से हुई। अचानक हुई बरसात के कारण टमाटर की खेती या टमाटर का पैदावार अचानक कम हो गई और बरसात के कारण हिमाचल प्रदेश या अन्य टमाटर उत्पादक क्षेत्रों से टमाटर की सप्लाई विभिन्न क्षेत्रों में कम हो गई, जिसके कारण मुद्रा स्फीति उत्पन्न। तो मुद्रा स्फीति उत्पन्न होने का सामान्य कारण मांग एवं आपूर्ति में असंतुलन। यह असंतुलन मौद्रिक कारण से भी हो सकता है, यह असंतुलन राजकोषीय कारण से भी हो सकता है। मौद्रिक कारण के लिए सामान्यतया केंद्रीय बैंक की मौद्रिक नीतियां जिम्मेदार होती हैं। राजकोषीय कारण के लिए सरकार द्वारा उठाए गए कदम और सरकार की नीतियां जिम्मेदार। राज और तीसरा कारण हमने बताया कि जो है प्राकृतिक कारण, जैसे अचानक बारिश हो जाना, सूखा पड़ जाना, यह प्राकृतिक कारण है। तो प्राकृतिक कारणों से भी मुद्रा स्फीति उत्पन्न होती है। तो हमने कहा कि मुद्रा स्फीति उत्पन्न होने का जो कारण व्यापक रूप में हम जब डिस्कस करते हैं तो इसके लिए हम तीन कारण मानते हैं। पहला मौद्रिक कारण, दूसरा राजकोषीय कारण, राजकोषीय कारण। तीसरा प्राकृतिक कारण। तो मुद्रा स्फीति इन तीन कारणों, मौद्रिक कारणों में आरबीआई द्वारा जो अपनाई गई नीतियां, आरबीआई द्वारा चाहे उदार मौद्रिक नीति अपनाई जा, आरबीआई के दिशा निर्देशों के आधार पर केंद्रीय बैंक द्वारा अधिक साख सृजन, वाणिज्यिक बैंकों द्वारा अधिक साख सृजन को बढ़ावा दिया जा, अत्यधिक मुद्रा, मुद्रा में आरबीआई द्वारा नोट का निर्गमन कर दिया गया हो, तो इन सब कारणों से अचानक बाजार में तरलता बढ़ जाती है और मुद्रा स्फीति उत्पन्न होती है। जब हम राज-, मौद्रिक कारण की बात करते हैं, मौद्रिक कारण जो होता है इसमें अत्यधिक मात्रा में नोट निर्गमन करना, अत्यधिक मात्रा में नोट निर्गमन करना, उदार मौद्रिक नीति अपनाना, नीति अपनाना, अत्यधिक अधिक साख सृजन को बढ़ावा देना, साख सृजन को बढ़ावा देना, ब्याज दरों को कम रखना, दरों को कम रखना, यह मौद्रिक कारण है। या बाजार में जाली नोटों का प्रचलन में आना, इन कारणों से भी मुद्रा स्फीति उत्पन्न होती है। जब हम राजकोषीय कारण की बात करते हैं तो राजकोषीय कारणों में करों में वृद्धि करना, अप्रत्यक्ष करों मुख्य रूप से चाहे आयात शुल्क हो, चाहे बिक्री कर हो या जीएसटी हो या उत्पाद शुल्क हो, इस तरह के करों में जब अत्यधिक वृद्धि कर जाती है तो मुद्रा स्फीति उत्पन्न होती है। कालाबाजारी और जमाखोरी को बढ़ावा मिलना, यह भी एक राजकोषीय कारण है। अत्यधिक निर्यात कर देना, वेतन में वृद्धि कर देना, आवश्यकता अनुसार उपयुक्त समय पर आयात न करना, यह भी एक राजकोषीय कारण है। केंद्र और राज्यों में प्रॉपर समन्वय न होना, यह मौद्रिक कारण है।
तो सॉरी राजकोषीय कारण है। तो मुद्रा स्फीति उत्पन्न होने के लिए राजकोषीय कारणों में मुख्य रूप से सरकार की टैक्सेशन पॉलिसी, सरकार द्वारा जमाखोरी और कालाबाजारी पर प्रभावी नियंत्रण न स्थापित करना, केंद्र और राज्य के बीच उपयुक्त समन्वय न होना, अत्यधिक निर्यात कर देने के कारण देश में वस्तुओं की आपूर्ति का कम हो जाना या भ्रष्टाचार और कमीशन संस्कृति का पाया जाना, उपयुक्त समय पर आवश्यकता अनुसार आयात न किया जाना, यह भी मुद्रा स्फीति उत्पन्न होने के लिए उत्तरदायी कारण माने जाते। कर्मचारियों के जब वेतन में वृद्धि कर दी जाती है तो इस कारण भी मुद्रा स्फीति उत्पन्न होती है। जब अचानक प्रशासनिक व्यय बढ़ जाता है या रक्षा व्यय में वृद्धि होती है तो इस कारण भी मुद्रा स्फीति उत्पन्न होती है। जब सरकार द्वारा द्वारा राजस्व व्यय में वृद्धि की जाती है तो उसके कारण भी तत्काल में मुद्रा स्फीति उत्पन्न होती है। तो अभी हमने बताया कि मुद्रा स्फीति उत्पन्न होने का कारण क्या। सामान्य तौर पर कारण मांग एवं आपूर्ति में असंतुलन उत्पन्न होना, उसके साथ साथ मौद्रिक और राजकोषीय कारणों की हम चर्चा पर चर्चा आपके साथ किया। प्रश्न यहाँ से अक्सर पूछा जाता, भारत में मुद्रा स्फीति की गणना कौन करता है? भारत में मुद्रा स्फीति की गणना किस प्रकार की जाती है? तो मित्रों, मुद्रा स्फीति जो होती है वह मूल्य सूचकांक में परिवर्तन की दर होती है। मुद्रा स्फीति मूल्य सूचकांक में परिवर्तन की दर होती है। मूल्य सूचकांक में, में परिवर्तन की दर होती है, परिवर्तन की दर होती है। मूल्य सूचकांक वस्तुओं की कीमतों में होने वाले उतार चढ़ाव को व्यक्त करता है। मूल्य सूचकांक को दो भागों में बांटा जाता है, थोक मूल्य सूचकांक और उपभोक्ता मूल्य सूचकांक।
तो भारत में 2011 के पहले, जनवरी 2011 के पहले मुद्रा स्फीति केवल थोक मूल्य सूचकांक डब्ल्यूपीआई के आधार पर आकलित की जाती थी, लेकिन जनवरी 2011 से भारत में मुद्रा स्फीति सीपीआई के आधार पर भी आकलित की जाने लगी। WPI wholesale price index, CPI consumer price index के आधार पर। तो भारत में मुद्रा स्फीति की गणना उद्योग मंत्रालय की अनुषंगी संस्था लेबर ब्यूरो द्वारा किया जाता है। भारत में मुद्रा स्फीति की गणना कौन करता है? उद्योग मंत्रालय की अनुषंगी संस्था लेबर ब्यूरो द्वारा किया जाता है। तो जनवरी 2011 के पहले भारत में मुद्रा स्फीति की गणना केवल डब्ल्यूपीआई पर की जाती थी, लेकिन अब सीपीआई के आधार पर भी की। मुद्रा स्फीति की गणना अब मंथली की जाती है। पहले पाक्षिक की जाती थी, उसके पहले साप्ताहिक की जाती थी, लेकिन अब मंथली की जाती है। मुद्रा स्फीति की जब डब्ल्यूपीआई हो या सीपीआई हो, उनको तीन भागों में बांटा जाता है। उनमें सम्मिलित वस्तुओं को तीन समूहों में, विनिर्मित वस्तुएं, फिर प्राथमिक वस्तुएं और ईंधन समूह, इन तीन भागों में बांट करके मुद्रा स्फीति की गणना की जाती है। तो वर्तमान में मुद्रा स्फीति चाहे डब्ल्यूपीआई के आधार पर आकलित की जा रही, चाहे सीपीआई के आधार पर आकलित की जा रही, दोनों का बेस ईयर 2011-12 इस आधार पर आकलित की जा रही है। हालांकि डब्ल्यूपीआई की तुलना में सीपीआई में वस्तुओं की संख्या अधिक है। सबसे अधिक वस्तुएं विनिर्मित समूह की होती है, फिर प्राथमिक की होती है, फिर इसके बाद ईंधन एवं समूह की होती है। क्लियर हुआ? तो यहां से अक्सर प्रश्न पूछ, भारत में मुद्रा स्फीति की गणना कौन करता? तो आप बताना लेबर ब्यूरो। भारत में मुद्रा स्फीति किस मूल्य सूचकांक के आधार पर? तो डब्ल्यूपीआई और सीपीआई दोनों आधार पर। भारत में मुद्रा स्फीति पाक्षिक आधार पर अब कैलकुलेट नहीं की जा रही, अब मंथली आधार पर किया जा रहा है। डब्ल्यूपीआई में सम्मिलित मदों में सबसे अधिक विनिर्मित मदें हैं, फिर प्राथमिक मदें, फिर ईंधन। यही क्रम जो है सीपीआई में है। क्लियर हुआ?
तो यह अब आगे है मुद्रा स्फीति से संबंधित अवधारणा। देखिए, सामान्य तौर पर मुद्रा मूल्य में परिवर्तन से संबंधित जो स्थितियां होती है, पांच स्थितियां होती हैं। inflation, मुद्रा स्फीति, inflation. दूसरा है मुद्रा अपस्फीति, मुद्रा अपस्फीति, डिसइन्फ्लेशन। तीसरा है मुद्रा संकुचन, मुद्रा संकुचन, डिफ्लेशन। चौथा है मुद्रा संस्फीति, संस्फीति, रिफ्लेशन। पांचवा है मुद्रा अवपात। यह मुद्रा मूल्य में परिवर्तन से संबंधित पांच स्थितियां हैं। मुद्रा मूल्य में परिवर्तन से संबंधित स्थितियां, यह पांच स्थितियां हैं जिसमें अभी हमने मुद्रा स्फीति के बारे में आपको बताया। तो अभी हमने आप लोगों के साथ चर्चा किया inflation क्या है, inflation उत्पन्न होने का कारण क्या है, inflation की गणना किसके द्वारा की जाती है, मूल्य सूचकांक के बारे में मैंने चर्चा किया। इत-, अभी मैंने आपको लिखा कि मुद्रा मूल्य में परिवर्तन की पांच स्थितियां, मुद्रा स्फीति मैंने चर्चा कर लिया, मुद्रा अपस्फीति। डिसइन्फ्लेशन का मतलब होता है जब वस्तुओं की कीमतें बहुत अधिक बढ़ जाती है तो सरकार द्वारा कीमतों को नियंत्रित करने के लिए जो कदम उठाया जाता है उसके फल स्वरूप कीमतों में गिरावट जब होती है तो उसे डिसइन्फ्लेशन कहा जाता, अपस्फीति कहा जाता। मुद्रा स्फीति में वस्तुओं की कीमतें बढ़ती हैं, अपस्फीति में कीमतों में कमी लाई जाती है। यह ऑटोमेटिकली नहीं होता है बल्कि सरकार द्वारा उठाए गए कदमों का प्रभाव होता है। एक चार्ट के माध्यम से इसे हम आपके सामने डिस्कस करेंगे। तो यहां से देख रहे हो ओए जो है इस पॉइंट पर ओए जो है यह मुद्रा स्फीति है, inflation. फिर यहाँ कीमतों में जो गिरावट हो रही है यह मुद्रा अपस्फीति है। बी। फिर सी तक जो है मुद्रा संकुचन है और डी तक जो है मंदी रिसेशन पीरियड है। फिर ई तक जो है, डी से ई तक की पोजीशन मुद्रा संस्फीति है, संस्फीति। यहां से लेकर एफ तक जो है मुद्रा स्फीति पुनः है और इसके बाद की स्थिति मुद्रा अवपात है। तो मुद्रा मूल्य में परिवर्तन की यह पांच स्थितियां। अभी हमने पहली inflation बताया, कीमतें बढ़ती हैं, यहाँ पर कीमतों में गिरावट लाई जाए। शेष जो यह स्थितियां हैं इसके बारे में हम आपके साथ आगे चर्चा पर चर्चा करेंगे। अभी हमने आप लोगों के साथ मुद्रा स्फीति के बारे में एक संक्षिप्त जानकारी दिया। बहुत बहुत धन्यवाद, शुभकामनाएं आप सभी लोग। आप लोग Prabhat Exam यूट्यूब चैनल को Subscribe करना, लाइक करना न भूलें और अपने मित्रों को भी इस बारे में जानकारी दें। बहुत बहुत धन्यवाद, शुभकामनाएं।